यूपी में लोकसभा चुनाव में बीजेपी को मिले झटके के बाद पार्टी के अंदर उथल-पुथल मची हुई है। चुनाव में खराब प्रदर्शन को लेकर बीजेपी केंद्रीय नेतृत्व अलग-अलग नेताओं से मिलकर फीडबैक ले रहा है। इसी सिलसिले में पार्टी के नेता केशव प्रसाद मौर्य और प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने मंगलवार को दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। दोनों नेताओं ने आगामी उपचुनाव को लेकर पार्टी की स्थिति के बारे में जानकारी दी है। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद से उत्तर प्रदेश बीजेपी में घमासान मचा है। 48 घंटे के भीतर जेपी नड्डा से केशव प्रसाद मौर्य की ये दूसरी मुलाकात चर्चा में है। कई तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं। दिल्ली में सियासी हलचल तब तेज हो गई जब यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी बीजेपी मुख्यालय पहुंचे। दोनों नेताओं ने बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ मीटिंग की। केशव प्रसाद मौर्य और भूपेंद्र चौधरी के दिल्ली जाने के कई राजनीतिक मायने निकाले जा रहे हैं। प्रदेश सरकार और संगठन के बीच जबरदस्त तनातनी चल रही है। केशव प्रसाद मौर्य ने कार्य समिति की बैठक में संगठन को सरकार से बड़ा बताया था। हालांकि सूत्रों के मुताबिक यूपी के दोनों नेताओं के साथ बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बैठक के दौरान राज्य के चुनावी समीकरणों पर चर्चा की है। इधर 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने आज मंत्रियों की बैठक बुलाई थी। इस बैठक में सहयोगी दल के नेता आशीष पटेल और संजय निषाद को भी बुलाया गया है। बैठक में सीएम योगी आदित्यनाथ ने सभी मंत्रियों से फीडबैक लिया और आगे की रणनीति पर चर्चा भी की। इस बैठक से पहले 30 जून को हुई बैठक में योगी ने 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव में मंत्रियों की ड्यूटी लगाई थी। बता दें, यूपी में 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव के समीकरणों पर चर्चा हुई है और हर हाल में इन 10 सीटों में बेहतर परफॉर्मेंस की रणनीति बनाई गई है। जानकारी के मुताबिक बीजेपी उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में 10 में से 7 सीट जीतने की चुनावी रणनीति तैयार कर रही है। इसी को लेकर केशव मौर्य और भूपेंद्र चौधरी के साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की बैठक हुई है।